Next stanza, be a friend, एक अच्छे दोस्त बनो। You don't need glory, आपको कोई ग्लोरी की ज़रूरत नहीं है। ग्लोरी का मतलब यहाँ पर वही है रिचनेस, ग्रेटनेस, मतलब आप कोई महान हो, आप बहुत धन दौलत वाले हो, पैसे वाले हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप एक सिंपल इंसान बन के भी किसी के अच्छे दोस्त बन सकते हो। Friendship is a simple story, दोस्ती वो तो एक सिंपल कहानी है। Pass by trifling error blindly, देखो यहाँ पे पास बाय का मतलब होता है इग्नोर करना, नीचे मीनिंग लिखा है मैंने, पास बाय यानी इग्नोर। और यहाँ पे एक वर्ड है एरर, एरर का मतलब होता है मिस्टेक यानी गलती, और ट्राइफल मतलब अनइम्पॉर्टेंट, बिन जरूरी चीज़ें। तो pass by trifling errors blindly यानी कि जो छोटी छोटी गलतियां हैं उसको आप इग्नोर करो। कभी कभी हम क्या करते हैं, दोस्त की कोई छोटी छोटी गलतियां होती है तो उससे चिढ़ जाते हैं, तो ऐसा नहीं करो। ऐसी कोई छोटी गलती हो, अनइम्पॉर्टेंट कोई इशू है, कोई बिन ज़रूरी बात है और ऐसी छोटी मोटी गलतियां हैं तो उनकी माफ़ किया करो। ऐसी छोटी छोटी गलतियों, दोस्त की छोटी छोटी गलतियों को इग्नोर करो। Gaze on honest effort kindly, gaze on यानी encourage, notice. Gaze on honest effort kindly, लेकिन आपका दोस्त जो ऑनेस्ट एफर्ट करता है, एफर्ट का मतलब होता है प्रयत्न, आपका दोस्त जो प्रामाणिकता से प्रयत्न करता है उसको एनकरेज करिए। मतलब अगर दोस्त कोई गलती करता है छोटी मोटी तो उस ऐसी गलती को इग्नोर करिए, लेकिन वो कोई अगर अच्छी बात कर रहा है, कोई अच्छा काम करता है तो, और प्रामाणिकता वाला, कोई वफादारी वाला काम करता है तो ऐसी बात को एनकरेज करिए, उसको उत्साह बढ़ाइए, उसका, उसको हिम्मत दे दीजिए। यहाँ पे हमको पोएट बता रहे हैं कि हम कैसे एक अच्छे दोस्त बन सकते हैं। तो छोटी छोटी गलतियों को इग्नोर करिए और कोई अच्छी बात हो उनके अंदर, तो कोई प्रामाणिकता वाली बात हो तो ऐसी बात को एनकरेज करिए, ऐसी बात को बढ़ावा दीजिए, उसका उत्साह बढ़ाइए। Cheer the youth who is bravely trying, और अगर आपका दोस्त ब्रेवली यानी बहादुरी से, ट्राइंग यानी प्रयत्न करता है, अगर आपका दोस्त बहादुरी से कोई अच्छे काम का प्रयत्न करता है तो उसे चीयर करिए, अपने दोस्त का उत्साह बढ़ाइए अगर वो बहादुरी से कोई अच्छा काम करने का कोशिश करता है तो। Pity him who is sadly sighing, pity यानी दया करना या दया आना, और साइंग, साइंग का मतलब आहें भरना, सैडली मतलब दुख से। जो दोस्त दुख से आहें भरता है उस पर दया खाइए। अगर आपका दोस्त दुखी है और अगर वो दुख में कोई आहें भरता है, कोई कुछ कुछ बात का उसको दुख है, तो उसके ऊपर दया खाइए, उसके ऊपर दया रखिए, ऐसे दोस्त पर दया रखिए जो दुख में आहें भरता है। Just a little labour spend, अगर आप थोड़ा ही मेहनत करते हो, यहाँ पे लेबर का मतलब होता है हार्ड वर्क, यानी कि वर्क। अगर आप छोटी सी हार्ड वर्क करते हो, अगर आप छोटी सी मेहनत करते हो अपने दोस्त के पीछे, on the duties of a friend, और यही ड्यूटीज़ है, यही अगर आप दोस्त की, एक अच्छे दोस्त की क्या क्या फ़र्ज़ होते हैं, एक अच्छे दोस्त की क्या क्या ड्यूटीज़ होती है, उसके अगर आप, उसके ऊपर अगर आप थोड़ी मेहनत करते हो तो you can be a good friend, तो आप अच्छे दोस्त बन सकते हो। तो सेकंड स्टेंजा में देखिए फिर से पूरा देखते हैं, पोएट कहते हैं कि आप एक अच्छे दोस्त बनो, आपको कोई धनवान या फिर महान बनने की ज़रूरत नहीं है उसके लिए। फ्रेंडशिप एक सिंपल बात है, उसकी छोटी छोटी गलतियों को आप नज़रअंदाज करिए, उसको इग्नोर करिए और उसके ऑनेस्ट प्रयत्न को आप एनकरेज करिए। उसका अगर वो प्रामाणिकता से कुछ प्रयत्न करता है तो उसको हिम्मत दीजिए, और अगर वो बहादुरी से कोई नई चीज़ ट्राई करता है तो उसको चीयर करिए, उसका उत्साह बढ़ाइए। अगर दोस्त दुखी है और दुख में आहें भरता है तो उसके ऊपर दया भी खाइए। और थोड़ी ऐसी मेहनत अगर आप करते हो, एक दोस्त की क्या क्या फ़र्ज़ होते हैं, वो दोस्ती के फ़र्ज़ निभाने के लिए अगर आप मेहनत करते हो तो आप एक अच्छा दोस्त ज़रूर बन सकते हो।